कि आज इस वीडियो में हम बात करेंगे leadership के बारे में दुनिया में जितने भी लीडर्स होते हैं वो कितने त्रह के होते हैं जब आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आपको इस पता चलेगा कि अभी आप कौन सी category में है और आपको कौन सी category में पहुंचना है देखिए दुनिया में मोश्टली पांस तरह की केटेगरी होती है जितने भी लीडर्स हैं उनकी पांच केटेगरी है हम हर एक केटेगरी को ध्यान से समझते है सबसे पहली केटेगरी ये वो लीडर होता है जो किसी गोल को डिसाइड करते है और उस गोल को अचीव करने की कोसिस करते है लेकिन जब ये एक बार फेल हो जाते है तो ये हार मान लेते है ये कह देते हैं कि भी ये गोल अचीव नहीं होने वाला ये मतलब सुरू में ही हार मान लेते है दूसरे तरह के जो लीडर्स होते है ये क्या करेंगे कि जब गोल को अचीव करने की कोशिस करेंगे और एक बार फेल हो जाएंगे तो उसके बाद ये थोड़ा सा एनिलिसिस करते हैं ये चीजों को समझते हैं और फिर उसके बाद ये आपको एक लोजिकल कारण बताएंगे कि भाया इस वज़े से यह goal अचीवनी होने वाला मतलब जो पहले track लीडर्स थे वो तो ऐसे ही आपको मना कर देंगे भाया नहीं यह goal अचीवनी होगा लेकिन जो यह दूसरे track लीडर्स है यह आपको एक logical कारण बताएंगे कि भाया इस वज़े से यह goal अचीवनी हो सकता इसके बाद आते हैं तीसरे track लीडर्स जो थोड़े और बेटर है यह क्या करेंगे कि अगर मालोक किसी goal को यह एक वार में अचीवनी कर पाए एक वार फेल हो गए तो यह दूबारा ट्राई करेंगे दूबारा फेल हो गए वापस तीसरे वार ट्राई करेंगे लेकिन जब यह तीन यह चार वार फेल हो जाते हैं तो उसके बाद यह भी हार मान लेते हैं मतलब पहले वाले ने तो सुरू में हार मान ली दूसरे वाले ने भी सुरू में हार मानी लेकिन उसने एक logical कारण बताया और जो ये तीसरे वाले हैं ये तीन-चार बार ट्राइ करेंगे और जब तीन-चार बार हार जाएंगे उसके बाद ये पूरी तरह से हार माल लेंगे कि वेज़ ये गोल अचीव नहीं होने वाला लेकिन इनके साथ एक कम्या है कि ये हमेशा stress में रहते हैं अगर मालो इन्होंने गोल को अचीव करने की कोसिस करी अचीव नहीं कर पाए फेल हो गए दुबारा कोसिस करेंगे दुबारा फेल हुए तीसरी बार तीसरी बार फेल हुए चोथी बार जब तब गोल अचीव नहीं होगा तब तक ये बार बार कोसिस करते रहेंगे और गोल को अचीव करके ही रहेंगे लेकिन इनकी लाइफ में stress रहता है लेकिन अब जो पांचवे तरह के leaders आते हैं ये वो लोग हैं जो पेदाई होते हैं इतिहास रचने के लिए सोसाइटी के लिए कुछ बड़ा contribution करने के लिए ये भी गोल को अचीव करते हैं लेकिन इनमें और चोथे तरह के leaders में क्या फरक है ध्यान से समझीए जो चोथे तरह वाले leader है वो क्या करेंगे कि गोल को अचीव तो कर लेंगे लेकिन उनकी life में हमेशा stress रहता है क्यों क्योंकि जो तरीका उन्होंने अपनाया था गोल को अचीव करने के लिए वो बार-बार उसी तरीके को अपनाते है लेकिन जो ये पांचवे तरह के leaders है ये क्या करेंगे इनकी life में stress नहीं होगा बलकि ये strategy के साथ काम करेंगे ये जब एक बार fail होंगे तो ये रूकेंगे ध्यान से समझेंगे और ये सोचेंगे कि वह ये इस goal को अचीव करने का दूसरा क्या तरीका है ये मतलब strategy बना कर काम करते है तो ये जो पांस तरह के leaders है पहला जो सुरू में हार मान लेता है दूसरा जो सुरू में हार मान लेता है लेकिन ये आपको एक logical कारण बताता है ये इस वज़े से ये goal achieve नहीं हो सकता तीसरा जो तीन-चार बार कोसिस करेगा फिर हार मान लेगा चोथा जो goal को achieve करके रहेगा लेकिन इसकी life में stress रहता है ये कोई अलग रास्ता नहीं ढूणता जिस तरह से ये पहले कोसिस कर रहा था उसी तरह से बार बार कोसिस करेगा और goal को achieve करके रहेगा लेकिन उस एक ही तरीके से लेकिन जो ये पांच वी category है तो तीसरा तरीका ढूंडेंगे, तीसरी वार फेल होंगे तो चोथा तरीका ढूंडेंगे, मतलब गोल को अचीव तो यह भी करेंगे, लेकिन यह strategy के साथ काम करेंगे, यह stress लेकर काम नहीं करते, तो यह 5 तरेके leaders होते हैं, तो आपको यह देखना है कि अभी आप कौन सी category मे और आपका मकसद क्या होना चाहिए पांच वे तरह की केटेगरी में पहुंचना मतलब गोल को अच्छीव करना है लेकिन इस्ट्रेस के साथ नहीं इस्ट्रेडिजी बना कर तो अगर आपको इस वीडियो पसंद आयो तो इसे लाइक जरूर करिए और कमेंट में उताईए कि आपको इस वीडियो कैसा लगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप मेरे साथ जुड़े रहे हैं आपको मेरी हराने वाली वीडियो मिलती रहें और इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करिए ताकि क्या पता आपके जरिये किसी और की भी हेल्प हो जाए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में